हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla इंट्यूटिव टैरो रीडर में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। और इस रीडिंग जो चैनल हुआ है वो भोलेनाथ, जैसे भोलेनाथ आपको, आपको मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी आ, कुछ गाइडलाइंस की ज़रूरत है, तो भोलेनाथ शायद कहीं रुके हुए हो। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अभी आपको भोलेनाथ जा आपको बताना चाहते हैं। आपको मुझे ऐसा लग रहा है कुछ दिखाना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद एक जगह खड़े हुए हो और किसी का वेट या मतलब अब कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या आगे की तरफ क्या होने वाला है, तो बस भोलेनाथ आपको उसी से रिलेटेड है ना कि जैसे फ्यूचर है ना, आ, जो अभी मतलब करंट सिचुएशन में, करंट सिचुएशन के लिए मैसेज है, ये भोलेनाथ के संदेश हैं कि आपको क्या करने की ज़रूरत है इस वक्त, ठीक है। ये भोलेनाथ आ, जो मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि कोई बहुत ही ज़्यादा भोलेनाथ पे बेलपत्र है ना, कि बेलपत्रों से आप भोलेनाथ को खुश कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा समर्पण की ऊर्जा है आपकी बेलपत्र और बहुत कुछ चीज़ें हैं आ, जो आप शायद आप, आप खुद भी ना बता पाओ। ये जो कुछ भी हो रहा है आप अपने भोलेनाथ को जो भी कर रहे हो बड़े भाव से कर रहे हो, दिल से कर रहे हो और हृदय से यहाँ पर कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर अब भोलेनाथ जैसे आपको आगे के बारे में, आगे के बारे में यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं। रीडिंग टाइमलेस है, Collective reading है, ओके, कभी भी आप इसे देख सकते हो। और सावन का ये दूसरा सोमवार है, तो दूसरे सोमवार की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सावन का महीना चल रहा है, आप विश्वास करना, दिल खोल कर आप ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय की चैंटिंग आप करते रहना, करते रहना हृदय से। चाह आप यहाँ पर चलते फिरते, खाते पीते, यहाँ पर मतलब हर जगह आपको महसूस होना चाहिए और हो रहा है कि भोलेनाथ आपके साथ में चल रहे हैं, आपके पग से पग मिलाकर आपके साथ में यहाँ पर चल रहे हैं, आपकी परछाई बने हुए हैं वो, ओके। इस चीज़ को आपको महसूस करने की ज़रूरत है। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और जिसे भी Personal reading चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो। Personal reading के चार्जेस होते हैं, बुकिंग होती है, ठीक है। तो वहाँ पर आप मैसेज करिए, मेरा नंबर WhatsApp डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो करंट सिचुएशन के लिए भोलेनाथ आपको क्या आपको क्या बताना चाहते हैं, जिसे आपके लिए ये गाइडलाइंस के रूप में आप रह सकते हो, फ्यूचर के लिए है। तो जो भी चीज़ें निकल रही हैं उसको आप, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर कोई सोल है जो बहुत लाइट चीज़ों को लेती है, लेकिन बोला जा रहा है कि थोड़ा सीरियस होने की ज़रूरत है। किसी के लिए मैसेज है यहाँ पर सीरियस है ना, सीरियस मतलब यहाँ पर हाँ मुझे मैसेज दोनों तरीके से आ रहे हैं कि कोई है जो बिल्कुल सीरियस ही नहीं होना चाहता है और कोई ऐसा है जो बहुत ज़्यादा सीरियस है। तो यहाँ पर भोलेनाथ बता रहे हैं कि बैलेंस की ऊर्जा, ठीक है, जो बिल्कुल भी अपने लिए बिल्कुल नहीं सोच विचार कर रहे हैं तो भोलेनाथ उनको भी बताना चाहते हैं कि आपको अपने खुद के बारे में अब आगे क्या करना है उसके बारे में भी निर्णय डिसीजन लेने की ज़रूरत है, ठीक है। और जो बहुत ही ज़्यादा सीरियस है उसे बोला जा रहा है कि वेट करो, पेशेंस रखो, आपको आगे की तरफ आग, आगे का रास्ता आपको दिखाया जाएगा, ठीक है। तो ये भोलेनाथ आपको अभी बताना चाहते हैं। फर्स्ट कार्ड आप एस ऑफ व्हील्स। हम्म, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि भोलेनाथ आपको यहाँ पर आ, जैसे करंट सिचुएशन के लिए मैसेज है, करंट सिचुएशन के लिए ये ब्लेसिंग्स आपके लिए यहाँ पर, जैसे मैं कह सकती हूँ कि पधारिए। मतलब हो सकता है कि आप आने वाले टाइम में किसी का वेलकम आप करते हो, मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हो। जैसे आप सच बताऊँ ना कि आपका आपका रवैया, आपका हाव भाव, जैसे बहुत चीज़ों को आप आप अपनी आ, अपनी सिचुएशन को बदल रहे हो, ठीक है। आपका आपकी हर चीज़ बदल रही है यहाँ पर। मुझे ये एक कार्ड है, हालांकि ये एस ऑफ व्हील्स का कार्ड है, आ, लेकिन पता नहीं क्यों इससे मुझे एक व्हील की ऊर्जा यहाँ पर नज़र आ रही है। व्हील जैसे कुछ घूम रहा है आपका, ठीक है। जैसे आपका हर, जैसे अगर आप किसी चीज़ में स्टक हो रहे हो, चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं आपको, तो आपके लिए इस कार्ड से यही गाइडलाइंस निकल रही है कि आपको जो पास्ट में आपके साथ चीज़ें हैं उसे प्रेजेंट में आपको ले जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्योंकि आपकी तरफ यहाँ पर एक तो ये मुझे व्हील एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत बड़ा एक ऐसा मतलब आप यहाँ पर पास्ट में अगर आप किसी चीज़ को, अगर आपके आ, अगर कोई हृदय से किसी चीज़ को आप चाह रहे थे, ठीक है, आपकी कोई ऐसी विश थी या कोई ऐसी इच्छा थी या ऐसी कोई मनोकामना थी, आ, तो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि यहाँ पर आपको वो दिया जा रहा है, ठीक है। पास्ट में अभी तक आपने जो भी मांगा है शायद वो आ, ये पास्ट की भी ऊर्जा आ रही है यहाँ पर आपके लिए कि पास्ट में भी आपकी वो मनोकामना पूर्ण हुई है, इच्छा आपकी भोलेनाथ ने पूर्ण करी है, लेकिन कुछ मिसिंग था, ठीक है, कुछ मिसिंग था जिसकी वजह से आपका जो मैनिफेस्टेशन टेक्निक जो आप यूज करते हो वो मिस हो गया, ठीक है। आ, कुछ चीज़ें जैसे आपका यूनिवर्स के साथ, भोलेनाथ के साथ एक बहुत ही आ, ऐसा कनेक्शन मैं देख रही हूँ जो अटूट बंधन है, ठीक है, एक ऐसा बंधन है, आ, एक ऐसे तार जो तरंगे जो होती है ना, तरंगे आ, तरंगे भी कभी आ, कभी बहुत ज़्यादा फैल जाती हैं, कभी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। तो ये भोलेनाथ की जो ऊर्जा है आपको कभी बहुत ज़्यादा आपको फील होती होगी, कभी बहुत ज़्यादा कम होती होगी। तो इसमें सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पास्ट में कुछ मिसिंग था आपका, जो मैनिफेस्टेशन आपका कंप्लीट नहीं हुआ और आपकी मनोकामना या आपकी जो भी इच्छा थी, विश थी, वो कंप्लीट नहीं हुई। लेकिन यहाँ पर आपको बोला यही जा रहा है कि वो अब यहाँ पर पूर्ण होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर व्हील एक ऐसा समय जहाँ पर आपको अब ये सोच विचार कर रहे हो कि आगे क्या है, तो बच्चे आगे जैसे कहते हैं ना कि हर चीज को आप वेलकम कर रहे हो, पधारो, मतलब यहाँ पर <laughs> पधारो, मुझे आ, मुझे गणेश भगवान की भी ऊर्जा नजर आ रही है यहाँ पर, जैसे बहुत सारी चीजों को आप वेलकम कर रहे हो और यहाँ पर एक ऐसा समय जिसका आप वेट कर रहे हो, इंतजार कर रहे हो कि अब आगे क्या है, तो अब आगे वही है जो आप जिसका भी आप चाह रहे हो, आपकी इच्छा मनोकामना यहाँ पर आपकी पूर्ण की जा रही है। एक बहुत बड़ी सी स्माइल मैं आपके फेस पे देखना चाहती हूँ। कौन कौन मुस्कुराएगा, कौन कौन वेलकम करेगा, ये कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर देखना है इस बात के लिए, ठीक है। मैं हर एक कमेंट सेक्शन में करती हूँ, क्योंकि आपके फेस पर भोलेनाथ एक बहुत बड़ी स्माइल को देखना चाहते हैं, क्योंकि आपके, आपका जो, आप जितना हंसमुख रहोगे, जितना खुश रहोगे, जितनी हैप्पी रहोगे, उतना ही आप, आप वेलकम वाली ऊर्जा में यहाँ पर रहोगे, रिसीव वाली ऊर्जा में यहाँ पर रहोगे। तो बस आपका वो समय आ चुका है कि भोलेनाथ आपके चेहरे पे बहुत बड़ी सी स्माइल देखना चाहते हैं, ठीक है। वो ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, वो अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर देख रहे हैं, बहुत कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको आपकी तरफ आते हुए आपको नजर आएंगी। खास तौर से मैं यहाँ पर आपको मैं अब यहाँ पर व्हील का है, व्हील का चक्र है, ये ऐसा चक्र है जो जिसका प्रभाव, जिसका इफेक्ट आपकी आ, आपकी लाइफ में हर जगह हर जगह उसका प्रभाव आ रहा है, चाहे आपकी लव लाइफ हो, चाहे आपका करियर हो, चाहे आपकी फाइनेंशियली हो यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि ये एक ऐसा मुझे एक स्थिर, एक स्टेबिलिटी वाली ऊर्जा यहाँ पर मैं दे, अभी तक आप डगमगा रहे थे, किसी चीज में आप निर्णय डिसीजन नहीं ले रहा ले पा रहे थे, कंफ्यूजन में थे, तो वो सब चीजें आपकी क्लियर हो रही हैं। इन बैलेंस तो बैलेंस हो रहे हो, अगर स्टेबिलिटी नहीं थी, टिक नहीं पा रहे थे, तो वो भी आप टिकोगे यहाँ पर। क्योंकि एक बहुत बड़ा, मुझे ऐसा लग रहा है कोई बहुत बड़ा आ, कोई बहुत बड़ी विश, कोई बहुत बड़ी मनोकामना, इच्छा आपकी पूर्ण यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। यहाँ पर मैं आ, आपको, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप किसी भी चीज़ में अपने आप को स्थिर नहीं देख पा रहे थे, या आपको अपने आप को किसी चीज़ पर टिका नहीं पा रहे थे, या आप अपनी मजबूताई नहीं देख पा रहे थे कि हाँ मैं यहाँ से स्ट्रांग हूँ, यहाँ से मैं मजबूत हूँ, ओके, या कहीं से भी जैसे कुछ ऐसा बड़ा नहीं कर पा रहे थे, लेकिन वो सब कुछ यहाँ पर अब आपको दिया जा रहा है। आपके अंदर स्टेबिलिटी भी होगी, स्ट्रांग भी बहुत रहोगे आप यहाँ पर। और फाइनेंशियली मैं बहुत ज़्यादा देख रही हूँ आपके लिए कि फाइनेंशियली अगर स्टेबिलिटी नहीं थी या बैंक बैलेंस नहीं था या आ, कोई सोर्स नहीं था इनकम के आपके, तो वो सब कुछ आपकी तरफ यहाँ पर आ रहे हैं। और ये कुछ छोटा नहीं है, ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स है आपके लिए जो भोलेनाथ आपकी तरफ यहाँ पर भेज रहे हैं, ठीक है। तो उसे रिसीव करना है आपको। एंड यहाँ पर five of wands, okay okay, five of wands, hmm यहाँ पर बोला यही जा रहा है आपके लिए कि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफ़ी चीज़ों को आप अपना, कुछ चीज़ें थी जो अधूरी थी, पता नहीं इस कार्ड से भी <laughs> मुझे ऐसी ऊर्जा आ रही है कि जैसे किसी काम का निर्माण करना, ठीक है, किसी काम को रेडी करना जिसके लिए बहुत सारे आ, बहुत सारे सभी की हेल्प की ज़रूरत होती है। बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि जहाँ पर आपको आ, सबकी हेल्प लेनी पड़ती है। तो मुझे ये सिर्फ एक हेल्प के लिए नज़र आ रहा है ये कार्ड कि आपकी बहुत सारी आ, शायद आपका आ, ये जो व्हील है, ये व्हील है ना, ये जो घूम रहा है, ठीक है, ये इसकी वजह से भोलेनाथ आपकी इसका प्रभाव ऐसा होगा कि आपको हर जगह से हेल्प दी जा रही है, ठीक है, आपके लिए हेल्प अवेलेबल है। गाइडलाइंस यहाँ पर यही है कि आपको किसी भी तरह का डाउट नहीं करना है, ठीक है, या किसी भी तरह के घबराने की ज़रूरत नहीं है करंट सिचुएशन में। आपकी यहाँ पर गाइडलाइंस यही आ रही है कि आपको आ, किसी भी चीज़ में उलझने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, किसी भी उसमें आपको बंधने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ पर आपके पास ही अवेलेबल है, ओके। कहीं भी दूर भी कहीं पर भी किसी का अगर आपको किसी किसी की हेल्प चाहिए या ज़रूरत पड़ती है तो कहीं दूर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ आपको इर्द गिर्द ही वहाँ पर मिल जाएगी, ओके। ये भोलेनाथ आपको बताना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको आ, आपको आने वाले समय में इंसानों की आ, या आ, हाँ यस, इंसानों की हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है किसी भी पर्सन की, तो वो आपके लिए अवेलेबल है, ठीक है। गाइडलाइंस यहाँ पर यही आ रही है आपके लिए।
ठीक है? या अभी तक आप किसी भी चीज़ में अपने आप को जो मैं बता रही हूँ यहाँ पर एक स्टेबिलिटी, एक स्ट्रांगनेस आप नहीं देख पा रहे थे, एक स्थिरता नहीं देख पा रहे थे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में शायद हो सकता है पास्ट में उलझे हुए हों, ठीक है? या बेवजह कहीं आप अपना वक्त बर्बाद कर रहे थे, अपनी ऊर्जा कहीं और लगा रहे थे, लेकिन यहाँ पर बोला यही जा रहा है जो आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है, स्टेबिलिटी आ रही है, उसका प्रभाव ऐसा होगा कि आपके लिए जहाँ पर आप ऐसी जगह ऊर्जा अपनी लगा रहे थे कि जहाँ पर वेस्ट है, लेकिन आपके लिए ये गाइडलाइंस निकल के आ रही है कि जितनी ऊर्जा जहाँ लगाई है आपने, ओके, अब समय घूम रहा है, समय का चक्र घूम, इतनी ही इतनी हेल्प आपको दूसरों से यहाँ पर मिलने वाली है। ये गाइडलाइंस आपके लिए निकल रही है, ओके। क्वीन ऑफ व्हील्स, हम्म <laughs> सिर्फ इस कार्ड से मुझे यहाँ पर ये मैसेज मिल रहा है कि आपको किसी भी किसी भी उसमें सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। किसी भी ख्यालों में या ख्यालों में या किसी भी जैसे उसमें डूबने की ज़रूरत नहीं है। आप, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत जल्दी ख्यालों में डूब जाते हो, बहुत जल्दी आप सोच विचार करने लगते हो, ठीक है, बहुत जल्दी कि क्या होगा कैसे होगा चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि आपको ज़्यादा सोच विचार नहीं करना है, आपके लिए समय का चक्र घूम रहा है। आप जो भी आप चाहते हो, जो भी आपकी विश है, जो भी तमन्ना है आपकी, वो बहुत जल्दी यहाँ पर आपकी पूरी की जा रही है। अब आप अपने आप को सिर्फ स्थिर रखो, बैलेंस रखो, ओके। और मतलब यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप हैप्पी रहोगे, खुश रहोगे, उतनी ही जल्दी आपकी विश भी यहाँ पर कंप्लीट होते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, ओके। और बस मुझे यही भोलेनाथ आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं कि ये जो भी अभी तक आप आ, मतलब सोच रहे थे कि ये ये खुशखबरी मुझे कब मिलेगी या ये विश मेरी कब पूरी होगी, तो भोलेनाथ वही आपको बताना चाहते हैं कि अब आपको आपकी वो विश पूरी की जाएगी, ठीक है। और ये कोई आपकी कोई छोटी विश नहीं है, ये बड़ी विश है आपकी, ओके, बड़ी विश है। जो भी अभी तक आपके ये आपका हो सकता है ड्रीम हो सकता है, या ये आपके आपका सपना हो सकता है, या आपके ख्याल हो सकते हैं, ठीक है, कि ये होगा कि नहीं होगा, ये आपके लिए शायद नामुमकिन है। तो भोलेनाथ आपको बता रहे हैं कि आपका वही ख्वाब जो आपके लिए नामुमकिन था या सपना था, वही आपका पूरा करने वाले हैं, ठीक है। जो भी अड़चने आ रही थी, जो भी ब्लॉकेज बन रहे थे, ठीक है, वो सब यहाँ पर रिलीज कर दिए गए हैं। तो उसमें आपको डूबने की या सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत कुछ चीज़ें क्लियर होते हुए आपको नज़र आएंगी, ठीक है। The hermit, hmm भोलेनाथ आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि आपका आपका ज्ञान है ना, आप अपने, आपने जो भी पास्ट में जो भी अर्जित करा है, जो भी ज्ञान की एक ऐसी कुंजी है आपके पास, ज्ञान का ऐसा भंडार है आपके पास, जहाँ पर वो आपने अर्जित करा है, ओके? क्योंकि पास्ट में आपने जो भी आपने महसूस करा है, फील करा है, जो भी आपने देखा है, सुना है, उसको उसको यहाँ पर आपने अपनी, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपकी एक बहुत लंबी कहानी है, बहुत बड़ा आपका आपका जीवन शैली हो सकती है। आ, शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि ग्रंथ या जीवन शैली आपने जितना अपने ऊपर अपने आप को जाना, जितना अपने आप को समझा, ये मैं नहीं बोल रही हूँ, ये भोलेनाथ के मैसेजेस आपके लिए, ठीक है। जितना अपने आप को जाना, जितना आपने अपने आप को समझा, जितना आपने अपनी आ, अपने आप को समय दिया, ठीक है, ये उसी का ही फल है। भोलेनाथ आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी और देना चाहते हैं, अगर आप अगर आप अपने सपनों को पूरा करना चाहते हो, ठीक है, तो उसको उसको जानने समझने से करने से पहले खुद के बारे में जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ओके। अभी तक पास्ट में मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अपने सपनों के लिए आप दूसरों की हेल्प पर डिपेंड थे, ठीक है, लेकिन भोलेनाथ यहाँ पर आपको, भोलेनाथ कभी भी अपने भक्त को दूसरों के ऊपर डिपेंड नहीं होने देते हैं, ठीक है। और वो जो भी भक्त चाहता है वो उसी के थ्रू और वो कर्मास के थ्रू वो पूरा करते हैं। आपको बताना चाहते हैं कि जो भी आपने पास्ट में जो भी देखा, सुना, एक्सपीरियंस करा, जो भी आपकी जीवन शैली निकली है, उससे एक बहुत बड़ा ग्रंथ तैयार हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए बताया जा रहा है कि वही सब चीज़ें अब आपकी काम आने वाली हैं इन फ्यूचर, ठीक है। फ्यूचर में आप अपने आप को जितना आप अपने आप को किसी चीज़ को आप नामुमकिन समझ रहे थे या किसी चीज़ को असंभव समझ रहे थे, कर नहीं पा रहे थे, आपका फ्यूचर आपको बताएगा कि आपने पास्ट में क्या गलतियां करी हैं और क्या हासिल यहाँ पर करा है, ये फ्यूचर आपको बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी इस वक्त का जो पास्ट है, अभी करंट के अगर पास्ट में जाओगे तो आपने बहुत गलतियां करी, कुछ मिसिंग हुआ है आपसे, इसीलिए जो भी आपकी विश थी, तमन्ना थी, वो पूरी नहीं हुई है। लेकिन अब यहाँ पर, अब यहाँ पर जो भी अब आप कर रहे हो यहाँ पर, वो फ्यूचर आपको बताएगा कि आपने कितना अपने आप को जाना, कितना अपने आप को समझा, क्योंकि भोलेनाथ आपकी जो भी चीज़ें आप मांग रहे हो उनसे, ठीक है, वो आपके हर चीज़ को मतलब हर चीज़ को आपसे महसूस कराना चाहते हैं, आपको अवगत कराना चाहते हैं, आपको फील कराना चाहते हैं, ठीक है, कि किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना, आपकी चीज़ है ये आपको हासिल करनी है। और ये एक बहुत बड़ा ज्ञान है, बहुत बड़ा एक तजुर्बा, आप तजुर्बे वाले हो आप, बहुत आपको हर चीज़ को आप बड़ी गहराई से नापतोल आप करते हो। ऐसा नहीं है कि ऊपरी ऊपरी चीज़ों को करते हो। और ये ज्ञान आपको किसने दिया है? ये भोलेनाथ ने दिया है, क्योंकि आपने बहुत अकेलापन बिताया। अकेले को आ, अके, आपके साथ कौन था? सिर्फ समय था और वो भी अकेलापन था आपके साथ में। कभी भी जब हम अकेले होते हैं तो वो जो अकेलापन होता है ना, वो जो माहौल होता है, वो जो समय होता है, उसी को ही अपना साथी बनाना पड़ता है, ठीक है। उसी में ही खुश रहना पड़ता है, उसी में ही अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश करनी पड़ती है, और वही आपने किया है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ किंग ऑफ बैंड्स, फाइनली आप आ, <laughs> मैं एक मैं कह सकती हूँ ये शब्द को कि राजा, आप जैसे आप <laughs> भोलेनाथ आपकी पता है कौन सी विश यहाँ पर पूरी कर रहे हैं इन फ्यूचर का मैं यहाँ पर देख रही हूँ आपके लिए कि करंट सिचुएशन में, करंट सिचुएशन में आपको ये फील होगा, ये महसूस होगा कि फाइनली आपने जो जो बाबा से मांग रहे हो आप यहाँ पर, वो सब चीज़ें आपको मिल रही हैं। शायद आप अपने आप को आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप, आपका सब कुछ एक टाइम पर आपका सब कुछ जैसे आप, आपसे या तो हो सकता है जैसे आपने ही त्यागा हो या छिना हो या आपसे दूर हुआ हो, कुछ भी कह सकती हूँ यहाँ पर। त्याग यहाँ पर मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये एक जब हम भक्ति मार्ग पर चलते हैं, ठीक है, भक्ति मार्ग पर चलते हैं और एक जो भक्त होता है उसको सिर्फ अपनी प्रभु के अलावा किसी से मतलब नहीं होता है। वो सिर्फ अपनी भक्ति में लीन होता है, सिर्फ वो अपने आप को जानना चाहता है और परमात्मा को वहाँ पर जानना चाहता है, ठीक है। लेकिन ये जो भक्ति का जो मार्ग होता है ना, ये मार्ग ऐसा होता है कि जहाँ पर आ, मतलब हमारी, हमारा सब कुछ बदल जाता है, हमारा हर, हर चीज़ में बदलाव उस चीज़ को हम देख सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये करंट सिचुएशन के लिए भोलेनाथ आपको बताना चाहते हैं कि एक टाइम पर जितना आपने अपने भक्ति मार्ग में हासिल करा, ज्ञान अर्जित करा, वो अब आपको यहाँ पर उसका फल आपको यहाँ पर मिलने वाला है।
ये करंट सिचुएशन में है कि आप, मुझे ऐसा लग रहा है कि जितना पास्ट में त्याग करा था, समर्पण किया था, भोलेनाथ ने आपकी परीक्षा ली थी या भोलेनाथ ने अपने एक्सपीरियंस कराया, समय के अनुसार चलते चले गए, ज्ञान लेते चले गए यहाँ पर, तो अब उसका फल, उसका फल भोलेनाथ आपको देने वाले हैं। वो कभी भी आ, ऐसा नहीं कि उन्होंने अपनी आपकी लाइफ में चमत्कार कर देंगे, ठीक है, या आपको कुछ ऐसा ब्लेसिंग्स दे देंगे कि हाँ रातों रात आप रातों रात आप बहुत फेमस हो गए, या रातों रात आपको कुछ ऐसा धन लाभ हो गया, या रातों रात आपकी लाइफ में सब कुछ ठीक हो गया। ऐसा कुछ नहीं होता है। ईश्वर परमात्मा भी आपके कर्मों के अनुसार ही, अगर वो कुछ ब्लेसिंग्स भी देते हैं तो वो आपको कर्म करवाएंगे, पहले आपसे कर्म करवाएंगे और फिर उस ब्लेसिंग्स को आपको वो महसूस होएगी कि हाँ हमें ये मिलना था, हमने ये मांगा था लेकिन ऐसे नहीं मिला, वो इस तरह से हमें मिला है। तो यहाँ पर भोलेनाथ ने आपने बहुत जो भी आप मांग रहे थे, यहाँ पर मुझे ऐसा लगा एक टाइम पर आपके पास एक कहते हैं ना कि अपना खुद का दबदबा, दबदबा यहाँ पर अपनी खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट, अपना खुद का आ, हम कह सकते हैं यहाँ पर कि अपनी खुद की अहमियत है ना, अपना खुद का आ, <laughs> आ, अपने आप को उस मुकाम पर या उस कैरियर में सक्सेस सफलते हो, होते हुए देखना जिसके लिए आपने इतने पापड़ बेले। तो भोलेनाथ वही आपकी ब्लेसिंग्स पूरी करना चाहते हैं और वो कर रहे हैं कि अब आप उस चीज़ को या उस सक्सेस को, उस सफलता को आप महसूस करोगे जिसके लिए आपने काफ़ी समर्पण किया है, त्याग करा है, बहुत कुछ चीज़ों चीज़ों का आप त्याग करा है, बहुत कुछ चीज़ें थी आपकी जो आपसे हटी हैं, निकली हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एंड द एंड आपको यहाँ पर ये हासिल करना है, ये अचीवमेंट है, कोई बहुत बड़ा कुछ अचीव करने वाले हो आप यहाँ पर। करियर से रिलेटेड मैं देख रही हूँ, आपको सक्सेस होते हुए देख रही हूँ मैं, आपको अपना एक, एक अलग सी पर्सनैलिटी के उभरते हुए सितारों को मैं देख रही हूँ आपके लिए, क्योंकि आपका भोलेनाथ ने आपके, आपके मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके सपनों का पूरा करने का उनके आपने उनको छोड़ा था और उन्होंने आपका जिम्मा उठाया था, ठीक है। तो ये करंट सिचुएशन के लिए आपको बोला यही जा रहा है सिक्स ऑफ कप्स। यस, बहुत मुझ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके आ, आप अपनी किसी चीज़ को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट यहाँ पर करना चाहते हो, तो कोई बहुत बड़ा सेलिब्रेशन आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। और बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं आपकी लाइफ में जो भोलेनाथ आपको दिखाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं और आपके जो सपने हैं, मुख्य जो यहाँ पर ये बहुत इम्पोर्टेंट है, मुख्य है। जैसे छोटी छोटी चीज़ें तो होती रहती है, लेकिन ये कुछ बड़ा है आपकी लाइफ में, ठीक है। तो ये भोलेनाथ करंट सिचुएशन में बस आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि अब आपको वो मिलने वाला है, तो बैलेंस रहो, ठीक है, और उसका वेलकम करो और एक बड़ी सी स्माइल लाओ अपने फेस पर, ताकि आप इस अबंडेंस को, सक्सेस को आप ले सको। चैरिटी, यस, यहाँ पर ये मैंने जो बोला, आपने पास्ट में भी कुछ आपने भोलेनाथ से, यूनिवर्स से कुछ मैनिफेस्टेशन किया था तो वो पूरी नहीं हुई थी, लेकिन इस बार आपने जो भी मैनिफेस्टेशन किया है या भोलेनाथ से आपने जो भी मांगा है, प्रेयर करी है, प्रार्थना करी है, ठीक है, तो वो उन तक पहुँची है और वो आपकी विश को पूरा करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि आपने जो मांगा है वो आपको दिया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि आप, आप जो भी प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो ना, वो डायरेक्ट, डायरेक्ट ईश्वर तक पहुंचती है, ईश्वर तक आपकी पहुंचती है। फॉरगिवनेस, ओके, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके, हम्म, आपके चिंता का जो आ, कारण था, आपकी टेंशन, जो भी आपका प्रॉब्लम थी, जो भी समस्याएं थी, उसका मेन रीज़न था आपका कि शायद आप किसी चीज़ को आप अपने दिल में लेकर बैठे हुए थे, उसे बाहर नहीं निकाल पा रहे थे। कुछ चीज़ों को जैसे भोलेनाथ आपको गहराई से समझाना चाहते थे, आपको बताना चाहते थे, ठीक है, कि आपकी एक्चुअल में आपकी प्रॉब्लम क्या है, आपकी परेशानी क्या है। शायद आपको यही समझ में नहीं आ रहा था कि आपकी प्रॉब्लम है तो क्या, परेशानी है तो क्या, चीज़ें क्यों रुकी हुई हैं, हमें इतनी तकलीफ क्यों आ रही है, हमें इतनी परेशानी क्यों आ रही है। शायद बहुत कुछ चीज़ें ऐसी थी जहाँ पर आपको समझ में ही नहीं आ रहा था और आप आ, उस चिंता में आप डूबे चले जा रहे थे और रास्ता कुछ समझ में नहीं आ रहा था, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आप पर लगा हुआ था, जिसे बहुत चिंतन में, ठीक है, और ये आपके साथ कहीं पर भी हो सकता है, ये रिलेशन में, अबंडेंस में, या फाइनेंशियली, या करियर, करियर में भी सक्सेस नहीं, रिलेशन में भी हारमोनी नहीं, ठीक है, और क्योंकि ये आपके ब्लॉकेज बन रहे थे। तो उन सब चीज़ों को जिससे मुझे ऐसा लग रहा ना कोई किसी चीज़ को आप दिल से नहीं निकाल पा रहे थे, पास्ट में कुछ ऐसा हुआ, तो यहाँ पर आपके लिए हर, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको उस चिंतन से आपको बाहर निकाला जा रहा है, क्योंकि जितना आपको आ, हर चीज़ को उन्होंने आपको लेसन बहुत लर्न कराए हैं, बहुत लेसन आपने लर्न कर रहे हैं, क्योंकि आपकी जो आपकी वो क्यों का जो सवाल है ना कि क्यों हो रहा है मेरी लाइफ में, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा, ये होता हो के रहा है ये, ठीक है। तो उसके सवाल जवाब आप शायद आप शायद दूसरों से ढूंढ रहे थे या बहुत कुछ चीज़ें थी जो दूसरों से आप कनेक्ट कर रहे थे, लेकिन चीज़ें कहाँ से ख़त्म होनी थी, कहाँ शुरू होनी थी, वो समझ में नहीं आ रहा था। चीज़ें आपसे ही शुरू हुई हैं, ठीक है, जो भी प्रॉब्लम हुई है, जो भी परेशानियां हुई हैं, वो आपसे ही शुरू हुई हैं और आप पर ही ख़त्म होंगी। ख़त्म कब होंगी कि जब आप हर चीज़ का ज्ञान आपको मिल जाएगा, हर चीज़ का आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा, हर चीज़ को आप बराबर से सुनोगे, देखोगे, जानोगे, ठीक है, तो हर समस्या का अंत आपसे ही ख़त्म होगा। कहीं से आप क्या थे, दूसरों पर, दूसरों पर यहाँ पर आपकी लाइफ में चीज़ें चल रही थी, तो दूसरों से आप चाह रहे थे कि चीज़ें वहाँ से ख़त्म होंगी, वो ठीक होंगे तो आ, वो ऐसा होगा तो, लेकिन यहाँ पर हो सकता है सभी के लिए ना हो, क्योंकि आपने तो यहाँ पर प्रेयर, प्रार्थना, ठीक है, तो अभी तक शायद वो चीज़ें वर्क नहीं करती थी पहले, इसी वजह से, क्योंकि आप दूसरों पे ही शुरू हो रहे थे, दूसरों पे ख़त्म हो रहे थे। लेकिन एक्चुअल में जो प्रॉब्लम होती है वो हमसे ही शुरू होती है और हमसे ही ख़त्म होती है। ख़त्म कहाँ हो रही है कि जो भी कुछ हुआ आपके साथ में गलत हुआ है, डेफिनेटली हुआ है, लेकिन कमी हमारी की होती है, ठीक है। तो उन लोगों को माफ़ आपने किया है, यहाँ पर भोलेनाथ ने आपको सब कुछ बता दिया है, हर सवालों के जवाब आपके खुद के पास हैं, खुद के भीतर हैं, क्योंकि आपने पास से बहुत कुछ ले लिया है आपने। लाइट एक्टिवेशन यहाँ पर <laughs> बिल्कुल बिल्कुल, ये जो मैं देख रही हूँ, भोलेनाथ आपको करंट सिचुएशन में अब आपको बताना चाहते हैं कि अब आपको आ, जितना उन्होंने आपको आ, आ, ज्ञान से भरना था, जितना आपको आ, हर सवाल के जवाब आपको देने थे, या जितना आप अंधकार में डूबे हुए थे, या जितना आपके अंदर आ, जैसे उदासीनता उदासीनता या आपको बहुत कुछ आपके अंदर से रिलीज करना था और बहुत कुछ आपको प्राप्त करना था, बहुत कुछ अचीव यहाँ पर करना था, ठीक है। तो वो जो रिलीज होता है, एक्सपीरियंस होता है, लर्न होता है, ठीक है, वो आपने किया और भोलेनाथ ने आपसे करवाया, तभी आप इस प्रकाश में आप आए हो, तभी इस आपके अंदर एक ऐसी ऊर्जा बह रही है। अब पहले आप दिशाहीन थे, आपको समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन अब एक ऐसी जोत जल रही है आपके अंदर, ऐसी ऊर्जा से भरे हुए हो, इतना प्रकाश है आपके अंदर कि आप, आप जैसे कहते हैं ना कि आपको आपकी पहले आपको जाना कहाँ है, जाना कहाँ है यही नहीं पता था, हो क्या रहा है यही नहीं पता था, लेकिन बाबा ने आपको यहाँ पर आपको जाना कहाँ है, आप एक लाइट वर्कर हो। आपको यहाँ पर जो बहुत बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे आपसे टकराए, अब टकराएँगे आपसे, अब आपसे मिलेंगे जो दिशाहीन हैं, जो भटके हुए हैं, जिन्हें अपने खुद का रास्ता नहीं पता है, जिन्हें हम समझ में नहीं आता है कि लाइफ क्या हो रही है। तो भोलेनाथ ने आपको यहाँ पर कीप पेशेंस रखो और आपने जो प्रेयर करी है, प्रार्थना करी है कि आप, आपको वो दिया जाएगा। और अब आपके अंदर कोई ऐसी आ, कोई ऐसे सवाल जवाब नहीं उठेंगे, ठीक है। आ, हर चीज़ का सवाल जवाब आपके भीतर है, आपके अंदर एक, एक ऐसी ऊर्जा, एक ऐसा प्रकाश है जहाँ पर आप अपने आप को, जहाँ भोलेनाथ आपको ले जाना चाहते हैं, ठीक है, वहाँ आपको ले जा रहे हैं। अब आप अपनी एक आ, अपनी जैसे कहते हैं ना, अपनी कुर्सी जमाना, ठीक है, अपना वजूद बनाना, अपना उद्देश्य पूरा करना, वो वहाँ पर आप जा रहे हो। ओके, वॉइस ऑफ ट्रुथ, यहाँ पर चीज़ें बहुत अलग तरीके से काम कर रही हैं आपकी। एंड यहाँ पर भोलेनाथ का क्या संदेश है? हर हर महादेव, हर हर महादेव। भोलेनाथ का क्या संदेश है? ऑफ विस्डम। अब आपके अंदर जो मैंने बोला कुंजी है आपके पास, भंडार है आपके पास यहाँ पर, ठीक है। तो अब आप किसी भी, अगर आपको कुछ भी आ, सवाल जवाब उठते हैं ना, तो कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ प्रेयर करना है, प्रार्थना करना है और अपने आप से पूछना है, अपने आप से कनेक्ट करना है, क्योंकि आपके अंदर ज्ञान इतना भोलेनाथ ने आपको दे दिया है, ठीक है। आपके पास जैसे कहते हैं ना कि उनका एक ऐसा आ, जैसे ऊर्जा ही होती है उनकी, गॉड गिफ्ट। जब भी ईश्वर हमें ब्लेसिंग्स देते हैं तो वो ब्लेसिंग्स ऊर्जा के रूप में आती है ना, वाइट प्रकाश के रूप में आती है ना, तो वही आपको वो उपहार आपको दिया है। आपका ज्ञान बढ़ाया, आपकी नॉलेज बढ़ाई है, चीज़ों को देखने का, हर चीज़ का आपका रवैया बदल जाएगा। ओ गॉड, हम्म, भोलेनाथ, आपको मैं सच बताऊँ ना कि बहुत चीज़ें ऐसी होंगी जो आपको बहुत आश्चर्यचकित लगेंगी कि एक टाइम पर आप आप किससे अनजान थे, कहाँ भाग रहे थे, कर क्या रहे थे, ठीक है? आपको जैसे आपकी चिंताओं से फुर्सत <laughs> नहीं थी, जैसे आपको अपने आप से ही फुर्सत नहीं थी। अरे इस कुदरत को देखो, इस आ, ये जहाँ आप ईश्वर ने आपको भेजा है, इसकी खूबसूरती को महसूस करो, इसकी सुंदरता को महसूस करो, जीव जंतु पेड़ पौधे इन सबको आप महसूस करो, ठीक है? तब आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में आ, मतलब किसी भी अगर अगर हम अपनी जैसे सोचने का या किसी भी चीज़ को हम बदल दें, ठीक है, आ, तो यहाँ पर क्या होता है, हर चीज़ बदल जाती है। मुझे ऐसा लग रहा है इस कार्ड से कि एक टाइम पर आप बस सोचते ही सोचते थे, फील नहीं कर पाते थे, महसूस नहीं कर पाते थे, लेकिन अब आप फील करोगे, महसूस करोगे कुदरत को, नेचर को, अपनी ब्यूटी को, अपनी अबंडेंस को, अपने विजडम को। बहुत कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता चलेगा। आइसोलेशन, माय गॉड, ये एक जैसे एक ये विषय निकल गया आपका कि आपको किसी से शायद अपने आप को किसी ऐसी चीज़ में आपने कैद कर रखा था जहाँ पर आपको ज्ञान ही नहीं था, आपको उस चीज़ का आभास ही नहीं था कि आप घिरे कहाँ हो, आपको आप कर क्या रहे हो आपकी लाइफ में। लेकिन ये एक बहुत बड़ा लेसन आपको दिया भोलेनाथ ने, जहाँ पर सारे दरवाजे आपके लिए खोल दिए गए। ओके, यहाँ पर आ, मुझे ऐसा लग रहा ना कि किसी चीज़ का आपको भय, डर, तो उससे भी आप बाहर निकलने वाले हो। ओके, एंड मैं यहाँ पर आकाशिक टेरो कार्ड से मैं देखती हूँ। हर हर महादेव, हर हर महादेव, महादेव क्या मैसेज है भोलेनाथ का? महादेव भोलेनाथ क्या मैसेज है मेरे व्यूअर्स के लिए? भोलेनाथ क्या मैसेज है? Okay, the light of the world, yes. आपको आपको महसूस करना है, आपको फील करना है, ओके, कि अब आपके जीवन में, आपके जीवन में क्या दस्तक देने वाला है, ठीक है। आप इस कार्ड को देखो, थोड़ा सा ध्यान से देखने की कोशिश करना। एक मिनट, यहाँ पर ये ये क्या है? ये ईश्वर परमात्मा आपके दरवाजे के बाहर खड़े हुए हैं, ठीक है। आपको सिर्फ क्या करना है, इनका वेलकम करना है, इंतज़ार आपको करना है। ये आपके लिए जैसे एक ऐसा आपके जीवन से अंधकार अंधकार मिटाने आ रहे हैं, आपको रोशनी दिखाने आ रहे हैं।
ठीक है, अब आपको चारों तरफ प्रकाश ही प्रकाश यहाँ पर नजर आएगा और अब आपको आपके जीवन में बहुत सारी ब्लेसिंग्स हैं जिसे आपका अंधकार मिट जाएगा आपके जीवन का, और आपको हर सॉल्यूशन के, आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसके सॉल्यूशन आपको नज़र आने लग जाएंगे। ये आकाशी टेरो कार्ड्स हैं, ये बहुत अलग एनर्जी होती है। टेन नंबर है यहाँ पर, तो जितना भी आपके घर में अंधकार, जितना भी आपके जीवन में अंधकार था, सब यहाँ पर जैसे अंत हो रहा है इस चीज़ का। अब आपके जीवन में बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर आपको खुद को अपने अंदर फील होंगी, महसूस होंगी। ओके <laughs> लविंग एलिमेंट्स यहाँ पर आपके लिए बोला जाए, माय गॉड, इतने प्यारे बेबी हो आप, इतने प्यारे बेबी हो आप, देख रहे हो आप इसको। आ, आपको जैसे आप यहाँ पर कैद थे अभी तक, आप अपने चिंता में ही डूबे हुए थे, आप बाहर नहीं निकल पा रहे थे, तो अब आपके लिए भोलेनाथ आपको बाहर निकालेंगे, ठीक है। और आप इस ऊर्जा में आप आने वाले हो, आप एंजल्स, आप कुदरत, नेचर, इन सब चीज़ों को अब आप फील निकलोगे कि ये आ, आप अपनी चिंता में डूबे हुए थे। इसके अलावा भी ये खूबसूरती है ना, ये कुदरती जो सुंदरता है, शायद आप इसे फील नहीं कर पा रहे थे। और यही आपकी एक बहुत, मुझे ऐसा लग रहा है यहीं से आपकी अबंडेंस के, आपकी खुशियों के सबके दरवाजे यहाँ पर खुल रहे हैं। तो आपके लिए आ, आपके घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपका एक आ, न्यू बर्थ मैं कह सकती हूँ, ठीक है। न्यू बर्थ आपका, जैसे आपका बचपना वापस से आप जियोगे यहाँ पर, आपके आ, आप अपने हंस, जैसे बिंदास रहना, खुलकर जीना, मतलब सबसे बड़ी बात यहाँ पर आप शायद जहाँ पास्ट में आप सांस भी नहीं ले पा रहे थे, एक तरह की घुटन वाली, लेकिन आप उतना ही आप देखोगे कि आप खुलकर सांस ले रहे हो। जैसे अब आपको ऐसा फील होगा कि हाँ अब मैं आज़ाद हूँ और मैं मेरे ईश्वर परमात्मा, मेरे भोलेनाथ के इर्द गिर्द हूँ मैं, ओके। जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला था ये वही आ गया है आपके लिए। तो डियर, ये थे भोलेनाथ के मैसेज आपके लिए। आ, मैं कुछ नहीं कर सकती, रीडिंग बहुत लॉन्ग हो जाती है, sorry. Thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए। बाय। हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।